Hello friends, मैं मादूर अगरवार और ट्वेडास ओनले यूटिव चैनल पर अब सभी दोस्तों का मैं स्वावत करता हूँ दोस्तों, जैसे कि आब आप जानते हो कि अब एक फरवरी 2018 को भारत का वित्य बजट पेश होने वाला है और यहाँ पर जो हमारे वित्य मंत्री है माननीरे श्री अरुन जेटली जी इनके उपर ये बार और जाधा अथिरिक भार है कि उन्हे भारत की जो अर्थ वेवस्ता है उसे और जाधा मझ्बूती प्रदान करी अब ये जो किस्सा हुआ है यह उनके उपर अतिक भार इसके लिए आया है क्योंकि वर्ष 2016 के अंदर जब demonetization हुआ तो यहाँ पर भारत का जो GDP है वो गिरिया था उसके बाद में वर्ष 2017 के अंदर जब GST आया है तो लोगों को वो GST के अंदर आने के लिए उसको खुद को accept करने के लिए बहुत जादा समय जा रहा है और यही चीज़े accept करने के लिए उसके वज़े से लोगों का जो GDP जो है देश की जो अर्थ वेवस्ता है थोड़ी सी कमज़र हुई है लेकिन अगर आप जो थर्ड जो कौटर जो था यहाँ पर GDP कम हुआ है लेकिन अंतर आश्ची संस्ता है कुछ है उनका ये कहना है कि आने वाले जो वित्य वर्ष है 18-19 यहाँ पर भारत की अर्थ वेवस्ता बहुत जादा मजबूती के साथ में आएगी और साथी में जो GDP जो रहने वाला है यह 7% के उपर भी रहने वाला है तो यह एक बहुत अच्छी positive sign है लेकिन आप भी जानते हूँ मैं भी जानता हूँ कि यह जब कोई अंतर आश्ची संस्ता कहती है कि आपका पास में 7% के उपर जाने का GDP का अफसर है तो यह सरी बोलने स नहीं होगा इसको proper execution करना पड़ेगा अब यह execution करने के लिए ही अब पूरा जो budget रहने वाला है वो उसके उपर focused रहने वाला है उसके बाद में हम जैसे जो आम जनता है आपके जैसे मेरी जैसे और जो मेरे बाखी की जो extended family है यह जो आम जनता है इनके लिए भी budget इस हिसाब से मानने बहुत ज़्यादा क्या कहते है उसे important है क्योंकि यहाँ पर सब लोग expect यह करते है कि यह साल government जो है हम लोगों को income tax का जो basic exemption है यहाँ से हम लोगों को ज़्यादा exemption दे लेकिन यहाँ तक मुझे लगता है जो मेरा खुद का कहना है कि यहाँ पर आपको basic exemption के अंदर तो probably बहुत कम चूट मिलेगी लेकिन government यह करेगी कि आपका जो section 80C जो है आपके savings ओगरा जो है यहाँ पर हो सकता है कि government अपने slaps जो है वो बढ़ा सकती है जैसे पिछले साल जो देड लाक रुपे हुआ था अब यह साल हो सकता है दो सोवा दो धाई तक चला जाए पता नहीं क्या होगा लेकिन यहाँ पर अगर savings के उपर आगर हम लोग importance अगर दे savings को अगर motivate करे लोगों को करना तो हो सकता है कि अभी को के budget के उपर क्या views है नीचे comment box में जरूर दालिए मेरे इस चैनल को like जरूर करिए मेरे इस चैनल को subscribe जरूर करिए और यदि आपके और कुछ प्रशन होते हैं नीचे comment box में जरूर दालिए मेरे अगले वीडियो तक के लिए जय हिन्ट